Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
बातचीत आज हम करेंगे भारत के स्पेस प्रोग्राम के हवाले से। भारत का जो स्पेस का प्रोग्राम है वो काफ़ी बड़ा प्रोग्राम है और सैटेलाइट पर भारत अपनी जो है पींगें बढ़ा रहा है और इस वक्त चाइना और अमेरिका के बाद अपने स्पेस शटल्स वहाँ पे भेज रहा है। इसके साथ साथ भारत यूरोपियन यूनियन के जो कंट्रीज़ हैं उनके भी साथ साथ है, रशिया के भी साथ साथ है। और आज की Bharat education and technology series में हम अपने स्टूडियो में बातचीत करेंगे Dr Raj Jagpal जी के साथ, जो पीएचडी किए हुए हैं Space Science में और इन्होंने मास्टर इन अप्लाइड फिज़िक्स किया था बाबा गुरु नानक देव जी यूनिवर्सिटी अमृतसर से। मेरी तरह पक्के पंजाबी हैं मगर साइंस की दुनिया के धनी हैं। डॉक्टर साहब वेलकम करते हैं आपको।
हाँ जी,
आपने इतनी बड़ी डिग्री ली, नाइनटीन नाइन्टी थ्री में आपने बाबा गुरुदेव नानक यूनिवर्सिटी से मास्टर इन अप्लाइड फिज़िक्स किया, फिर आपने यहाँ पे आके पीएचडी किया Space Science में।
हाँ जी।
तो ये बताइए कि भारत में जब आप इतनी बड़ी degree, master degree in applied physics, अच्छी खासी मेहनत वाला काम है, आप लेकर आए, तो उसने कितनी मदद दी आपको इस वेस्टर्न वर्ल्ड में इसकी यूनिवर्सिटी के साथ अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए?
हाँ हाँ जी, एक्चुअली जब masters I finish in 1993, तो उसके बाद मैं वहाँ पे जलंधर में दोआबा कॉलेज जलंधर है, I was lecturer there for five year. आने से पहले पाँच साल वहाँ फिजिक्स पढ़ाई। That really help me because when I was teaching जो कंसेप्ट थे बहुत ज़्यादा सब कुछ क्लियर हो गया। एंड जब मैंने बैचलर से पहले जो मैं हर बच्चे को बोलता हूँ कि grade 11 12 is very important for your life, because वहाँ से आपका बेस बनता है कि कौन सा सब्जेक्ट आपने करना है। जैसे मैं फिजिक्स में ज़्यादा इंटरेस्टेड था, सो देन आफ्टरवर्ड जब मैंने बीएससी की, again then excel in physics, फिर मास्टर तो मैंने अप्लाइड फिजिक्स में की, तो उसका मेरे को जो बेसिक्स नॉलेज था, थ्योरेटिकल नॉलेज काफ़ी था। तो जब मैं जहाँ आया तो when I qualify for this, initially पहले मैंने मास्टर्स की in department from physics and astronomy, बाद में मैंने पीएचडी की यॉर्क यूनिवर्सिटी से ही इन Space Science. सो वो चीज़ें जो बेसिक मैंने इंडिया में सीखी थी From beginning from grade 11 until even I say from beginning from grade 9 until my master degree, दो चीज़ उन्होंने काफ़ी हेल्प की बिकॉज़ वहाँ से मेरे बेसिक स्ट्रॉन्ग हो गए थे। जब आपके बेस स्ट्रॉन्ग हो then you can apply those rules formulas are same physics formulas are same फिर आप उसको यूज़ करना आपको टेक्निक आती है then you can apply anywhere
बड़ी आपने अहम बात की। देखिए, आपने भारत के पंजाब से अप्लाइड फिज़िक्स में आ, ये मास्टर किया और आपकी वहाँ पे जो साइंस की ट्रेनिंग हुई, ग्रूमिंग हुई, उसी ने आपकी मदद की यहाँ पे आके। जो कॉन्सेप्ट है, चूँकि आपने 1993 में की आ, मास्टर, फिर उसके बाद आप पाँच साल लेक्चरर भी रहे, तो ये बात अब आज अगर हम देखें तो अट्ठाईस उनतीस साल हो गए। तो आपने फिर यहाँ यॉर्क यूनिवर्सिटी से किया, तो कोई बहुत डिफरेंस था स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन में?
देखो इनिशियली मैं अगर अपने इंडिविजुअल अपनी पर्सनल एग्जांपल दूँ क्योंकि मेरे गैप आ गया था ना स्टडी में when I was a student in 93 उसके बाद जब आप 2004-5 में फिर से शुरू करते हैं मास्टर्स फिर पीएचडी डिग्री तो वो जो गैप था उसका थोड़ा बहुत असर था कि I have to brush up my skills and जो आपने बोला कि एजुकेशन में जो मेजर डिफरेंस है कनेडियन यूनिवर्सिटीज़ और इंडियन यूनिवर्सिटी में यहाँ प्रैक्टिकल पर ज़्यादा करते हैं। साइंस जो है प्रैक्टिकल ज़्यादा फोकस है। इंडिया में ज़्यादा थ्योरेटिकल है कि वो रट्टाबाजी you need to understand the concept most of the topic जो physics is very dry subject quantum physics और क्लासिकल फिजिक्स में सब कुछ आ जाता है। तो वो चीज़ें अगर आप थ्योरेटिकली करे जाओ then it become boring पर अगर आप एक्सपेरिमेंटल के साथ करो जो यहाँ की यूनिवर्सिटीज़ करती हैं जब मैंने जो भी काम किया they are very much practical oriented फिर आपको इंटरेस्ट भी आता है and you excel in your field
right doctor साहब, जब आपने यहाँ पीएचडी की तो आपका थीसिस क्या था, आपका प्रोजेक्ट क्या था?
हाँ जी मैंने पीएचडी की मेरा जो मेन टॉपिक था वो calibration and validation of Argus 1000 spectrometer which is a space instrument जो अपने हाथ में इससे कॉल्ड ए ग्रेटिंग स्पेक्ट्रोमीटर वो एक सैटेलाइट लॉन्च किया था University of Toronto that is called CANEX and so we they need somebody scientific उनको इंस्ट्रूमेंट चाहिए था। उसके लिए फिर हमने जो अपना जो स्पेक्ट्रोमीटर मैंने और मेरे सुपरवाइज़र ने हमने डिज़ाइन किया था फिर उसको मैंने पूरा क्योंकि स्पेस में भेजने से पहले आपको उसको शेक और बेक दोनों करना पड़ता है। शेक मीन कि you have to सी कि वो हायर जब लॉन्च होगा it can survive और बेक भी जब स्पेस में होगा टेम्परेचर माइनस हंड्रेड से लेकर प्लस हंड्रेड से भी ऊपर चला जाता है। सो, वो सारे टेस्ट हमने किए। सो, वही एडवांटेज कि जहाँ पर एक्सपेरिमेंटल एस्पेक्ट हमारा काफ़ी था तो जो मेरे जो बेसिक थे पुराने इंडिया से सीखे थे और जहाँ कनाडा में सीखे थे that really help
डॉक्टर साहब, वो जो आपका प्रोजेक्ट था, आपने जो किया डिज़ाइन, उसने आपके यहाँ के इंस्टीट्यूट को यानी यहाँ की यूनिवर्सिटी को कितना फ़ायदा दिया?
देखो, वो जो इंस्ट्रूमेंट था दैट वाज अमेरिका, नासा वालों ने सिमिलर टाइम पर एक इंस्ट्रूमेंट बनाया था ओको, एंड वो उनका जो प्रोजेक्ट था वो 350 मिलियन से भी ऊपर था। हमारा जो बजट था thirty thousand, three zero, thirty thousand में हमने कनेडियन में बना कर दे दिया। अगर हम सैटेलाइट को भी मैक्स करें तो एक hundred thousand maybe around that amount. हमारा इंस्ट्रूमेंट सक्सेसफुल था, उनका जो फर्स्ट लॉन्च थी वो फेल हो गई थी, तो 350 उनके ख़त्म, and 350 million dollar are gone gone.
यानी 300 मिलियन डॉलर ख़त्म, और आपके सिर्फ थर्टी थाउजेंड Canadian dollar लगे और वो सक्सेसफुल था।
हाँ, and it was still अभी अभी भी सक्सेसफुल है स्पेस में। एंड उसको जो रेप्लिकेट किया, तीन चार और स्पेस इंस्ट्रूमेंट बने सिमिलर, थोड़ी चेंजेस के साथ, वो हमने इंडियन यूनिवर्सिटी को बेचे हैं and they ISRO launch those two, and so all together maybe right now maybe more than four और five similar instrument are in the space, because जो दूसरी यूनिवर्सिटीज़ हैं उन्होंने बाय की है हमसे। I mean जो इंडिया की दो यूनिवर्सिटी हैं, एक सिंगापुर की university, and they also launch either through ISRO और maybe from the other.
ठीक है, तो यानी जो आपका बनाया हुआ काम था वो भारत में भी पहुंचा और उन्होंने और अभी भी सक्सेसफुली वो चल रहा है।
भारत में बहुत मानते हैं। हाँ, भारत में दे वर वेरी इंटरेस्टेड, क्योंकि इंडिया में स्पेशल ये है कि लॉन्च वहाँ से होती है, तो उनके लिए लॉन्च काफ़ी उन्होंने may be free of cost या काफ़ी कम प्राइस में हो, तो उनको कोई ना कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट चाहिए होता था। इसलिए दो तीन जो यूनिवर्सिटी थे उन्होंने हमसे बाय किया। Even their dean came here, तो वो हमारे साथ घूमते भी रहे, नाइग्रा फॉल्स वगैरह हमने दिखाया, बट तो काफ़ी अच्छी कोलैबोरेशन हुई है।
आपने इसरो का जिक्र किया डॉक्टर साहब, तो इसरो जो है वो इस वक्त आपको कैसे नज़र आता है, यानी उसकी क्या दुनिया में स्टैंडर्डाइजेशन है?
हाँ जी। इसरो ने देखो ऑल ऑफ सडन जब मिशन, जब मार्स का मिशन सक्सेसफुल हुआ था, उसके बाद I remember कि मैं एक कॉन्फ्रेंस में था ड्यूरिंग that time, Toronto में ही हो रही थी काफ़ी बड़ी कॉन्फ्रेंस, तो वो सभी इसरो के बंदों को ढूंढ रहे थे। तो लास्ट में जो इसरो के चेयरमैन थे उनकी कोई मेरे ख्याल प्रेजेंटेशन थी एंड उनको मिल नहीं रहे थे। एंड I remember कि लोगों ने वहाँ पे काफ़ी साइंटिस्ट है ऑल ओवर द वर्ल्ड, उन्होंने मेरे को पकड़ा कि भाई अपने बॉस को पकड़ के ला, because they थोड़ा हम इंडियन, तो मैं भी उन्हीं की टीम से हूँ। मैं कहा no, I am from York University. मगर इसरो का नाम मंगल मिशन के बाद I see during that time everyone changes, you know, लोग हमेशा सक्सेसफुल जब आप हो जाते हो ना, नाउ इंडिया का जो इसरो है it has a very good name, जैसे NASA no doubt in the top, तो Chinese are doing very good, Europeans are doing good, but अभी इंडिया को जैसे आप कहोगे ना टॉप फोर फाइव में space institute ISRO has a name similar like other agency like European agencies और Chinese agency. So I know that अगर आने वाले 20-30 सालों में इंडिया शायद इनको टॉप भी कर दे।
अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि इसरो दुनिया के चार पांच जो बड़े इंस्टीट्यूट हैं वो हैं।
हाँ, हाँ
तो इसरो में जो लोग काम करते हैं वो तो ज़्यादातर भारत के पढ़े हुए हैं।
हाँ जी।
तो इसका मतलब है कि भारत में जो तालीम का स्टैंडर्ड है Space Science के लिए, फिज़िक्स के लिए, वो काफ़ी बेहतर है फिर।
डेफिनेटली, क्योंकि इंडिया में ये है ना कि जो इंस्टीट्यूट कई हैं, स्पेशली जो आईआईटी है, वो IIT is at par with European और कैनेडियन और American university, and even some some time some institute are better than here. तो जो और भी इसरो के भी इंस्टीट्यूट हैं या और भी इंस्टीट्यूट हैं, they are very technically, जैसे क्योंकि इंडिया में जो है computer based people are very much good in the software. So अभी वो फ़ायदा हो रहा है, सॉफ्टवेयर में हम अच्छे थे, टेक्नोलॉजी उनको मिल गई, and now that's why they are excelling. And future में भी अगर ऐसे ही रहा, जैसे अभी एक और अच्छा किया ना इसरो ने दूसरी कंट्रियों के साथ कोलैबोरेशन भी शुरू कर दिया कि उनके इंस्ट्रूमेंट लॉन्च करने शुरू कर दिए, फिर आपको उनका पता चलता कि वो क्या कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, एक दूसरे से आइडिया लेकर हर कोई कंट्री ऊपर जा रहा है। But ISRO is really doing very very good.
हम देखते हैं डॉक्टर साहब, जो हमारे भारतीय डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, आईटी के लोग हैं, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हैं, पूरी दुनिया में आते हैं और अपनी परफॉर्मेंस देते हैं और अपना नाम भी कमाते हैं, देश का नाम भी बनता है। स्पेस साइंटिस्ट कोई आ रहे हैं इंडिया से, जैसे आप आए हैं यहाँ पे?
नहीं देखो, मैं तो जब आया था I was not space scientist that time, तो मगर अभी लोग आ रहे हैं, इंटरेस्टेड हैं।
right.
अभी मेरे तीन चार दोस्त जो रिसेंटली आए हैं, तो लोग आ रहे हैं। मगर अगर इंडिया में भी क्या हो रहा है कि अभी पैकेज उनको अच्छा देना शुरू कर दिया, क्योंकि if they are getting good package, जैसे मेरे को भी जब मैंने फिनिश की थी वो यूनिवर्सिटी जिसने बाय किया था, they are giving me, वो तमिलनाडु में थी, तो पैकेज जो दे रहे थे, मगर when I compare with Canadian package वो कम था, क्योंकि इंडियन रुपीज़ में it was huge amount. So मेरे ख्याल इसलिए थोड़ा ट्रेंड कम हो गया, क्योंकि people are start getting good amount of money और सैलरी पैकेज, सो थोड़ा कम हुआ, बट स्टिल लोग आ रहे हैं इंडिया से, कनाडा भी आ रहे हैं, यूएसए भी जा रहे हैं स्पेस सेंटर।
आपकी तरह जो यहाँ पर आला तालीम ले रहे हैं, जैसे आपने पीएचडी की, अपना प्रोजेक्ट किया, लॉन्च किया, आपका इंस्ट्रूमेंट जो है वो स्पेस में है अभी भी, और उस जैसे इंस्ट्रूमेंट्स इंडिया की यूनिवर्सिटियों ने बाय किए, तो जो एनआरआई आप जैसे साइंटिस्ट अमेरिका, कनाडा, यूरोप में बैठे हुए हैं, वो भारत की क्या कोई मदद कर सकते हैं फर्दर अपलिफ्ट करने में वहाँ के स्टैंडर्ड्स को?
हाँ जी। हम्म। हाँ जी, अगर देखो जॉइंट वेंचर जहाँ की यूनिवर्सिटी या जहाँ की जो स्पेस कंपनी या कोई भी कंपनी, अगर वो उनके साथ टाई अप करते हैं तो नेचुरली उसमें इंडिया का भी फ़ायदा है और जहाँ का ही फ़ायदा। आप यूएसए में भी देख लो, जो भी बड़ी बड़ी कंपनी है उनको जो चेयरमैन है वो इंडियन ही है आजकल। तो नेचुरली अगर कोई जॉइंट कोलैबोरेशन होती है कैनेडियन यूनिवर्सिटीज़ में और कैनेडियन जो भी इंडस्ट्रीज़ है स्पेस रिलेटेड या दूसरी भी तो विन विन सिचुएशन है U F T and York University काफ़ी अच्छे कोलैबोरेशन हो रहे हैं उनका ऑलरेडी इसरो के साथ है।
डॉक्टर साहब, मैं अपने इस शो BEATS में यानी Bharat education and technology series में ख़ास तौर पर लैंग्वेज के हवाले से भी बात करता हूँ, चूँकि मेरे साथ जिन बड़े साइंटिस्ट ने आज तक बात की है उन सब ने ये कहा कि हमारे वहाँ पे जो इंस्टीट्यूट्स हैं भारत में, वहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज को सीखने के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट्स होती हैं।
हम्म,
अगर यही काम मादरी मदर टंग्स में हो, मादरी भाषाओं में हो, जैसा कि हम जापान में देखते हैं, चाइना में देखते हैं, रशिया में देखते हैं। आपकी और मेरी मिसाल भी है कि हम दोनों पक्के पंजाबी हैं।
हाँ जी।
और जाहिर है हमने अपना गियर जो बदला लैंग्वेज का, वो पंजाबी से हिंदी उर्दू और फिर फर्दर इंग्लिश, वो तीसरे स्टेप। तो इससे भी कोई फ़र्क पड़ता है?
नहीं, मेरे ख्याल तो बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। जैसे नाउ मैं आपके साथ पंजाबी में बोल रहा हूँ, हिंदी में बोल रहा हूँ बट मेरी मदर टंग तो पंजाबी है।
जी। बिल्कुल ठीक है।
मेरा जो थॉट प्रोसेस है वो ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮੈਨੂੰ I was think only in Punjabi, ਮੈਂ ਹਿੰਦੀ 'ਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਣੇ, ਮੈਨੂੰ ਸੁਪਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਣਾ।
या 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 बिल्कुल ठीक।
ਸੋ ਸੇਮ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਮੈਂ ਦੇਖੇ, ਇਵਨ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਗ੍ਰੇਡ 8 ਤੋਂ ਗ੍ਰੇਡ 9 'ਚ ਗਿਆ ਸੀ, ਮਾਈ ਮੀਡੀਅਮ ਜੋ ਪੰਜਾਬੀ ਮੀਡੀਅਮ ਸੀ, ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮੀਡੀਅਮ ਚੇਂਜ ਕਨਵਰਟ ਹੋ ਗਿਆ था।
Right right
तो जब मीडियम चेंज हो गया तो there are lot of good student जो ग्रेड एट तक they are giving me competition and they are very good, पर जैसे ग्रेड नाइन में इंग्लिश मीडियम हुआ they they are gone because cope up नहीं कर सके ना। सो मेरे ख्याल इंडिया को भी जैसे पंजाब ਸਾਇੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਪੰਜਾਬੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਜਾਂ ਹਿੰਦੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਵਿੱਚ and whatever the state language, जैसे that's why you get very good scientist from Russia and other part of the world, because वो अपने जर्मन में अपने लैंग्वेज 'ਚ ਹੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਆ।
right
And what we say, we always have a lot of proud in English language and so ਉਸ ਲਈ ਨਾ क्योंकि वो माइंड सेट ਉਦਾਂ ਦਾ बन गया because गोरों ने जितना साल राज किया तो we thought that English is better than Punjabi and Hindi और अदर our language. तो मेरे ख्याल अगर बच्चों को दिया जाए मौका कि they will learn in their own language, not doubt English should be a subject, they should learn how to speak and but the main subject है मैथमेटिक्स, साइंस, अगर ये हिंदी पंजाबी या और लैंग्वेज में हो जाए तो बच्चे मेरे ख्याल हमारे नोबल प्राइज जो बहुत कम जीत रहे हैं आज की डेट में, तो there will be large number of Indian students will win और scientist will win Nobel Prize in like mathematics और साइंस।
right right doctor साहब, thank you very much. आप इधर टोरंटो में ही रहते हैं, हमारे दोस्त भी हैं बहुत अच्छे, तो अब हम आपको बुलाते रहेंगे इस सब्जेक्ट पे, चूँकि ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है।
हाँ एनी टाइम सर। हाँ जी, हाँ जी, thank you.
बातचीत सुन रहे थे Dr Raj Jagpal जी की आप, और आपको अंदाज़ा हुआ कि हमारे जो साइंटिस्ट हैं यहाँ पर अब कनाडा में, अमेरिका में, यूरोप में, वो ना सिर्फ बहुत नाम कमा रहे हैं बल्कि वो इनोवेटिव प्रोजेक्ट्स भी आ, क्रिएट कर रहे हैं। इसके साथ साथ डॉक्टर साहब ने बताया कि भारत में इसरो की बात हो या साइंस डेवलपमेंट की बात हो तो ऑलरेडी भारत बहुत आगे जा रहा है। बीट्स में हमारी यही कोशिश है कि हम आप तक साइंस और एजुकेशन की डेवलपमेंट की बातें पहुँचाएँ। आज Dr Raj Jagpal जी के साथ मैंने बहुत बेसिक सी बातें की। Dr Raj Jagpal जी को हम बुलाते रहेंगे और ख़ास तौर पर हम चाहेंगे इनसे कुछ ट्यूटोरियल वीडियोस भी हम इनकी मदद से बनाएंगे Space Science के हवाले से। आप भारत एजुकेशन और टेक्नोलॉजी सीरीज़ के ये शोज़ भी ख़ास तौर पर मेरे साथ देखते रहें। मेरे अलावा भी इस सब्जेक्ट्स पर कुछ और एंकर्स भी आपके साथ आने वाले दिनों में जुड़ेंगे। आपको पता है हम डॉक्यूमेंट्रीज भी बना रहे हैं और इसके साथ साथ हमारे न्यूज़ बुलेटिन भी आना शुरू हो चुके हैं। The beats for you dot com इसकी वेबसाइट है और इसी का जो यूट्यूब चैनल भी हमने अलग से कर दिया। अगरचे TAGTV पर भी हम सारे बीट्स के शो दिखाते हैं, मगर धीरे धीरे हम ट्रैफिक बीट्स के यूट्यूब चैनल की तरफ भी लेकर जाएंगे, Instagram की तरफ भी और Facebook की तरफ भी। आप उन सब के पेजेस को लाइक कीजिए और Subscribe कीजिए। बीट्स का यूट्यूब चैनल भी मैं उसका लिंक इस वीडियो लिंक में आपके साथ शेयर कर दूंगा। आज का बीट्स मेरे साथ और Dr Raj Jagpal जी के साथ देखने और सुनने का बहुत शुक्रिया।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button. The Beats for You North America में बसने वाले भारतीयों का एक ऐसा इनिशिएटिव जिसका मकसद भारत की एजुकेशन और साइंस की डेवलपमेंट की बढ़ोतरी में अपना योगदान करना है। भारत की तालीम और साइंस का कंपैरिजन होगा चीन और अमेरिका के साथ। बीट्स में आप देखेंगे talk shows, panel discussions, tutorial videos and documentaries. Subscribe Beats YouTube channel, like Facebook page and Instagram. Visit its website, thebeatsforyou.com.